So, now इस वीडियो से स्टार्ट करेंगे Types of Schedules Now Types of Schedule में सबसे पहला हम डिसकस करेंगे Serial Schedule Serial Schedule बहुत easy है आपको पता भी था तो यहां में मैं definition नहीं लोँंगा, मैं directly example के सुरूँआ explain करूंगा लेकिन Serial Schedule के कुछ points है वो आपको याद रखने जरूरी है serial schedule में खास चीज देखने हैं कि अगर आपको कोई schedule दिया हुआ है तो उसमें कोई भी transaction या किसी भी transaction का कोई भी operation बीच में से कहीं preempt नहीं करना चाहिए that means एक transaction अगर सुरू होता है तो वो खतम ही होना चाहिए यह बीच में से कहीं दूसरा operation नहीं start होना चाहिए दूसरे transaction का so यहां पर do not interlive यह याद रखना second point serial schedule में एक चीज हमेशा confirm है क्या है कि जो कोई भी transaction start होता है तो खतम होता है यह consistent खतम होता है यानि कि यह तो वो पूरा start होगा या पूरा खतम होगा बीच में से कहीं concurrency issues नहीं आएंगे because एक transaction शुरू होता है तो खतम होकि दूसरे transaction start होगा so यहां पर consistency पका है so इसका मतलब यह नहीं है कि serial schedule में ही consistency पका है non serial schedule में भी consistency हो सकती है लेकिन वहाँ पर कुछ चीजों का खास ध्यान रखना होता है third point यह है कि अगर आपके पास n transactions है तो वहाँ पर possible number of schedules serial schedules कितने होंगे n factorial for n transactions अगर आपके पास n transactions है तो उस n transactions के अंदर n factorial serial schedules होंगे so यह 3 points खास याद रखना है now directly example देख लेते हैं यहाँ पर 2 example दिये हुए तो दोनों example अगर आपने आगे की वीडियो देखी है तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि कौन सा serial है कौन सा non serial है तो यहाँ पर मैं तो भी confirm कर दू कि यह जो है वो serialized है और यह non serial है यह serial schedule यह non serial why because यह transaction को अगर आप देखो तो यह पूरा operations complete हो जाते है और उसके बाद ही दूसरा transaction start होता है यह कहीं से बीच में से preempt नहीं कर रहा है तो इसको हम बोलेंगे serial schedule now second वाले की बात करें तो यहां पर यह बीच में से preempt कर जाता है वापस से transaction one start होता है तो यह concurrently transactions run कर रहे हैं दोनों तो इसको हम serial schedule नहीं बोलेंगे यह क्या है non serial है ओके now एक question कि यहां पर यह non serial नहीं है तो यहां पर problem क्या है तो अगर आपने previous videos देखी होगी तो इस problem को हम क्या बोलते है lost update problem क्योंकि यहां पर right right conflict आ रहा है और यह पूरी update lost हो जाएगी so यह तो problems है problems को किस तरह से solve करना है वो हम देखेंगे now बात यह है कि serial और non serial schedules की so I hope non serial sorry I hope serial schedule आपको समझ में आ गया and अगर आपने well academy को subscribe नहीं किया तो कर लीजिए और भी gate lectures की videos आएगी और gate tips मैं देता हूँ तो आप मेरी playlist को चेक कीजी वहां पर आपको बहुत सरी आपके काम की videos मिल जाएगी अगर आप gate exam में appear कर रहे हो तो so thank you so much for watching this video में आपके कर राईगी अगर